अगर परिवार तूट जाता है तो किसको मिलेगा और देखो तूट गया ना शिवसेना तूट गई ना तूटना नहीं चाहिए ता उनकी आत्मा को बहुत दुख होता वागा अभी भी हम तो जब राज और उद्धो अलग हो रहे थे तो मैंने बहुत प्रयास किया दोनों को करने का बट कुछ चीजे बहुत ही गहरी होती है जो लग जाती है तो इसकी वज़ा से और कहीं किनके उद्धेश होते है कि नहीं सिर्फ हम ही है हम ही वारसदार है बाकी कोई है नहीं तो अगर ये वृत्ती अगर किसी एक के दिमाख में है तो वो ही खुद को वारसदार सम बाकि जितने भी मेंबर्स है उनका कोई माइने नहीं रखते उनके लिए तो अगर ये वृत्ति से चलोगे तो कहां यूनिटी रहेगे तूट गई शिव से ना उसके बाद कॉंग्रिस के साथ चले गई तब उस वत आपको शौक लगा कि मतलब कहां बाडा साहिब जिनका कॉ अगारी में ही वस पार्ट अगारी और सरकार बनी उस वक्त आपको क्या लगा था बहुत बुरा लगा क्योंकि मैं ने सहाब को और सहाब के साथ इतना वक्त गुजारा है तो उनकी लिए सनातन जो हमारा धर में बहुत मैने रखता है और मैं नहीं कहूँगी कोई एक पक्ष का नाम नहीं लेना चाहते हूँ पर जो रास्ते पे वो उन्होंने हमेशा अपना मुद्दा रखा है या अपनी अपनी अडिन्टिटी को वो क्या है वो अडिन्टिटी को डाइल्यूट होते हुए देखके किसी को भी बुरा लगेगा तो मुझे ही मानना है कि अगर आप कहते हो सहाब को मानते हो तो आपको उन्हीं रास्ते पर चलना जरूरी था जब वो NCP और Congress के साथ चले गए थे तो उस वक्त आपको लगा कि वो भाड़ा साहब के जो लेगसी है उसको वो डाइल्यूट कर रहे थे हाँ और आपको लगा कि वो धोका दे रहे हैं कि हाव बाड़ दिड्यू थिंक इट वस तहीं एक्चुली मैं कोई बहुत बड़ी पॉलिटिक्स जानने वाली मैं से नहीं हूँ पर मुझे जो मेरी राय है वो मुझे यही लगता है कि उनको भी खराब लगा होगा जो भी उन पर साहब ने खुरसी को कभी महतु नहीं दिया था और वो कही न कहीं मुझे लग रहा है कि खुरसी के लिए यह सब को चोभी हो रहा है तो वो यह कॉंट्र वर्सी है लास्ट यह यह मैट विद जीफ मिनस्टर उस वक बहुत चर्चा में आई थी आप तो लोगों ने कहा देखो, देखो, शीज़ पुटिंग हर वेट बहाइंड शिंडे साफ तो व्ट वी शिद एक है तो वह वाइड शिंडे साप तो, वट वुट वैड थेखिए वह थी अवाइड ना इस वुट गैट अव्ट वेट अन वहाइड तो उस्वक्त हुआ था उस वक्त मुझे उनक कि आपर आजन परन्त कुणी बोलें और शृदिस थाइमा नी संगित ले बोलवा इसा तर माला तुमी जर अदराने बोलवा तर इसाल वेक्षट को अधरी आजिए, कि आपने अटरी कोई लेक्षट नी अचेक्ट कौनी बोलवा थार। पर मैं गई थी जरूर क्योंकि मुझे बहुत respectfully बुलाया गया था उसके पहले मुझे कभी भी सहाब थे सहाब थे तब तक हम लोग every दसरा राली में नीचे बढ़ते थे मा और हम लोग और वो हमारे लिए बहुत हैम दिन था उसके बाद में बहुत equations change हो गई हम को साइड किया गया ना कोभी कोई पार्ट हिस्सा कुछ नहीं समझा तो ठीक है कोई मेरा कोई ग्रज इस नहीं है पर बात यह है कि कई साल के बाद में दसरा राली में अमंत्रित हुई तो मैं क्यों ना जाओं और मैं वो बंदे को जितने भी सारे शिवसें के मान को सालों से देखते वह आज जीफ मिनिस्टर बने तो मेरे लिए वो एक खासय थी। उसके बाद में आज तो यह है कि मैं आज तो कुई काम नहीं मंगा है। ना उन्होंने मेरा कोई काम किया है। मैं ओपली बोल सकते हूं। तो मैं कुसी की मिंधी नहीं हूं। मैं किसी के हाथ की नीचे आने व